हेलो दोस्तों, आप सभी का फिर से एक नई वीडियो में स्वागत है। और दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप लोग Facebook Story को अपने मोबाइल फ़ोन की गैलरी में कैसे डाउनलोड कर सकते हैं, वो भी म्यूज़िक और song के साथ। और दोस्तों यदि आप लोग चाहते हैं Facebook Story को अपने मोबाइल फ़ोन की गैलरी में डाउनलोड करना, सेव करना और वह भी उसमें जो म्यूज़िक और सॉन्ग लगा है उसके साथ, तो फिर ये जानने के लिए इस वीडियो को बिना स्किप के वीडियो को शुरू से लेकर वीडियो को लास्ट तक देखेगा। और वीडियो को शुरू करने से पहले मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, यदि आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया सो गाइस वीडियो को लाइक करें और यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में लगे बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट आपके पास पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। तो चलिए दोस्तों मैं आपको बताता हूं कि आप लोग Facebook Story को अपने मोबाइल की गैलरी में कैसे डाउनलोड कर सकते हैं, वो भी म्यूज़िक और song के साथ। तो सबसे पहले आपको फेसबुक एप्लीकेशन को ओपन करना है और फेसबुक एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद आपके सामने इस प्रकार का पेज ओपन हो जाएगा। और दोस्तों अब आपको इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखना है और अच्छे से समझना है, ठीक है। तो दोस्तों सबसे पहले मैं फेसबुक पे अपनी एक स्टोरी पोस्ट करता हूँ, फिर मैं आपको उस स्टोरी को अपने मोबाइल की गैलरी में आपको डाउनलोड करके दिखाऊंगा म्यूज़िक और song के साथ। तो चलिए दोस्तों मैं यहाँ पर क्रिएट स्टोरी वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेता हूँ और इस पर क्लिक करने के बाद मेरे मोबाइल की गैलरी ओपन हो चुकी है, ठीक है, कुछ इस तरीके से। अब दोस्तों मैं यहाँ पर एक फ़ोल्डर सेलेक्ट कर लेता हूँ और फोल्डर में से अपना कोई भी एक फ़ोटो सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर मेरा फ़ोटो आ चुका है और अब मैं यहाँ पर म्यूज़िक वाले ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ और यहाँ से अपना कोई भी मनपसंद एक म्यूज़िक सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर ये म्यूज़िक आ चुका है। अब दोस्तों आप अपने हिसाब से इसे ऊपर नीचे कहीं पर भी सेट कर सकते हैं। तो दोस्तों इसे मैंने यहाँ पर सेट कर लिया है और अब मैं यहाँ पर शेयर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ। तो देखिए दोस्तों मेरा जो स्टोरी है वो शेयरिंग होना स्टार्ट हो चुका है, यानी कि मेरा जो स्टोरी है पोस्ट होना स्टार्ट हो चुका है। तो दोस्तों मैं यहाँ पर थोड़ा सा वेट करता हूँ जब तक मेरा स्टोरी पोस्ट नहीं हो जाता है। तो चलिए मैं इसे एक बार रेफरेंस कर लेता हूँ और रेफरेंस करने के बाद दोस्तों यहाँ पर अभी थोड़ा सा टाइमिंग है तो यहाँ पर थोड़ा सा और वेट करते हैं और एक बार और रेफरेंस करता हूँ। तो देखिए दोस्तों मैंने इससे रेफरेंस किया और देखिए मेरी स्टोरी यहाँ पर पोस्ट हो चुका है। तो चलिए मैं अपनी स्टोरी पर क्लिक करता हूँ और स्टोरी पर क्लिक करने के बाद इस प्रकार का पेज ओपन हो जाएगा। और दोस्तों अब आपको इसमें एक ऑप्शन मिल जाए ऊपर कॉर्नर में थ्री लाइन का, आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपके सामने काफ़ी सारे ऑप्शन आ जाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पर आपको इसमें एक ऑप्शन मिल जाएगा आर्काइव वीडियो का। तो यहाँ पर आपको सेव वीडियो वाले ऑप्शन पे क्लिक नहीं करना है, आपको आर्काइव वीडियो वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। और इस पर क्लिक करने के बाद आपको ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। ओके वाले ऑप्शन पे जैसे ही आप क्लिक करोगे तो दोस्तों यहाँ से आपका जो पोस्ट है वो डिलीट हो जाएगा। आप लोग यहाँ पर देख सकते हो मेरा भी पोस्ट यहाँ पर डिलीट हो चुका है, ठीक है। अब जैसे ही आप इतना कर लोगे तो दोस्तों आपको क्या करना है, आपको अपनी प्रोफाइल ओपन करना है। तो चलिए अपनी प्रोफाइल में ओपन कर लेता हूँ और प्रोफाइल ओपन करने के बाद इस प्रकार का पेज ओपन हो जाएगा।
अब आपको यहाँ पर क्या करना है, आपको इस थ्री लाइन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर इसमें एक ऑप्शन मिल जाएगा आर्काइव का, आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद ये लोडिंग लेगा और यहाँ पर आपको इसमें एक ऑप्शन मिल जाएगा स्टोरी आर्काइव, आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर लोडिंग लेगा और इस प्रकार का पेज ओपन हो जाएगा। अब देखिए दोस्तों, आप लोग जितने भी स्टोरी पोस्ट करते हैं सभी स्टोरी यहाँ पर कुछ इस तरीके से आ जाती है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ से देखिए आपको स्टोरी को कैसे download करना है। आपको जो भी स्टोरी download करना है आपको उस स्टोरी पे क्लिक करना है। तो चलिए दोस्तों, मैंने जो स्टोरी पोस्ट किया था उस स्टोरी को मैं आपको यहाँ पर download करके दिखाता हूँ। तो इस पर मैंने क्लिक किया और यह स्टोरी यहाँ पर आ चुका है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, आपको थ्री लाइन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और इस पर क्लिक करने के बाद आपको इसमें एक ऑप्शन मिल जाएगा सेव वीडियो, आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक कर दोगे ये वीडियो आपकी गैलरी में सेव हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको गैलरी में ले जाके इस वीडियो को आपको दिखा देता हूँ। तो देखिए दोस्तों, मैं गैलरी में आ चुका हूं और आप लोग यहां पर देख सकते हैं ये वीडियो यहां पर download हो चुका है मेरे मोबाइल फ़ोन की गैलरी में। तो इस तरीके से आप लोग किसी भी स्टोरी को अपने मोबाइल की गैलरी में download कर सकते हैं म्यूज़िक और song के साथ। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। और दोस्तों यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, comment करना और चैनल पर नहीं हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब करना। Thank you दोस्तों।